तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आप सभी को बारहवीं कक्षा का विषय हिंदी का दूसरा अध्याय उसने कहा था का प्रश्न उत्तर कराने के लिए जा रहा हूँ। प्यारे बच्चों, हिंदी में मैंने प्रथम अध्याय समाप्त कर दिया है और हिंदी का जो दूसरा अध्याय है, दूसरा अध्याय यानी उसने कहा था, उसने कहा था का मैंने लेखक परिचय आप सभी को समझा दिया, <coughs> उसने कहा था पाठ का सारांश आप सभी को सुना दिया। इसलिए प्यारे बच्चों, आज हम उसने कहा था का प्रश्न उत्तर करेंगे, ठीक है। प्यारे बच्चों, यदि आप इसे पीडीएफ फाइल में लेना चाहते हैं और एम वी वी आई और वी वी आई प्रश्न 2022 एग्जाम के लिए जानना चाहते हैं तो प्यारे बच्चों आप ज्वाइन कर सकते हैं 12th पेड कोर्स। यह कोर्स सिर्फ Bihar Board के छात्रों छात्रों के लिए ही है। कल तक फी आपको पूरे साल का मात्र 500 है, यानी पूरे साल का कल तक मात्र 500 फी है, ठीक है। कल के बाद आपको 1000 है हो जाएंगे, ठीक है, यदि आप 500 पेमेंट करते हैं तो। प्यारे बच्चों, आर्ट्स का सभी विषय का चैप्टर वाइज क्वेश्चन आंसर आपको पीडीएफ फाइल में दिया जाएगा, लघु का, दीर्घ का, वस्तुनिष्ठ का। Chapter wise M V V I और वी वी आई क्वेश्चन बताए ही न जाएंगे और अक्टूबर में कोर्स को समाप्त करके गैस क्वेश्चन दिया जाएगा। अत्यधिक जानकारी के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमारा नंबर है सत्तर इकसठ पचास पैंतालीस बावन। प्यारे बच्चों, सर्वप्रथम जब हम कॉपी में लिखेंगे, ठीक है, दूसरा उसने कहा था तो हम क्या लिखेंगे, तो लेखक परिचय, क्योंकि लेखक परिचय से आपका वस्तुनिष्ठ प्रश्न एग्जाम में आते हैं। कभी-कभी तो आ, जो लेखक है, जैसे चंद्र शर्मा गुलेरी कहते हैं, आपको कहा जाएगा कि आपको लिखने के लिए, ठीक है, तो इसलिए लेखक परिचय आप इस प्रकार से अवश्य रूप से अपने कॉपी में लिखिएगा। यदि आपने 12th पेड कोर्स ज्वाइन नहीं कर रखे हैं तो कॉपी में लिखने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहाँ दिए गए लिंक को क्लिक कर इसे कॉपी में लिखें। प्यारे बच्चों, आज यह लिंक नहीं मिलेगा, यह लिंक आपको कल मिलेगा, ठीक है। तो लेखक परिचय आपको इस प्रकार से लिखना है। चंद्रधर शर्मा का जन्म 7 जुलाई अठारह सौ तिरासी ईस्वी को राजस्थान में हुआ। उनका जो मूल निवास था वह हिमाचल प्रदेश का जिला कांगड़ा, कांगड़ा जिला में था और कांगड़ा जिला का एक गांव था जिसका नाम था गुल्लेरी, ठीक है। आ, गुल्लेर गांव का नाम तो गुल्लेरी नहीं था, उस गांव का नाम गुल्लेर गांव था, गांव गुल्लेर था, ठीक है। इसलिए चंद्रधर शर्मा गुल्लेरी कहलाए। क्या है नहीं कहलाए, तो गुल्लेरी कहलाए। इनके पिता शिवराम थे, ठीक है। 1901 ईस्वी में इन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय से इंटर किए, यानी इंटरमीडिएट किए। और 1903, यहाँ पर प्यारे बच्चों गलत लिखा हुआ है, 1903 होगा, 1930 नहीं, 1903 ईस्वी में इलाहाबाद विश्वविद्यालय से बीए किए, ठीक है। इनके द्वारा रचित कहानियाँ सुखमय जीवन, बुद्धू का कांटा और सबसे प्रचलित उसने कहा था। यानी हम कह सकते हैं कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी ने अपने जीवन काल में मात्र तीन ही कहानी लिखे, ठीक है। इसके अतिरिक्त कछुआ धर्म, भारतवर्ष, वाट इत्यादि है। अंग्रेजी में इन्होंने अनेक निबंध भी लिखे हैं, ठीक है। इन्होंने देश, आ, देश प्रेम को लेकर कुछ कविताएं भी लिखे हैं। इनका निधन 12 सितंबर 1922 को हो गया, ठीक है प्यारे बच्चों।
अब प्यारे बच्चों हम आते हैं, हम आते हैं उसने कहा था पाठ का सारांश पे, ठीक है प्यारे बच्चों, पाठ का सारांश। पाठ का सारांश तो मैंने आपको सुना दिया, कभी-कभी आपके एग्जाम में आपको पूछा जाता है दीर्घ के तौर पे, उसने कहा था पाठ का सारांश लिखे अथवा चंद्रधर शर्मा गुलेरी द्वारा रचित पाठ का सारांश लिखे, ठीक है। तो प्यारे बच्चों सारांश तो देखिए, हालांकि सारांश मैंने आपको कहानी सुना दिया है, इसलिए आप जो है आप इसे कॉपी में नोट करके लिख आप लोग है लीजिएगा। इसे हम सबसे अंत में कहानी सुनाएंगे, ठीक है, क्योंकि जो, जो प्यारे जो बच्चे हैं वो पाठ का सारांश का मेरा वीडियो देख चुके हैं, वो इसे सुनना पसंद नहीं करेंगे, इसलिए मैं इसे लास्ट में सुनाऊंगा, ठीक है। इसलिए डायरेक्टली हम आपको डायरेक्टली प्रश्न उत्तर हम आपको कराएंगे। प्रश्न उत्तर कराने के बाद फिर पाठ का सारांश हम आपको सुना देंगे, ठीक है। तो प्यारे बच्चों जो पहला जो प्रश्न आपका निकल करके आता है, पहला प्रश्न है, उसने कहा था कहानी कितने भागों में बटी हुई है, कहानी के कितने भागों में युद्ध का वर्णन है। तो प्यारे बच्चों मैंने आपको बताया था कि उसने कहा था यह जो कहानी है यह पांच भागों में बटी हुई है और पूरी के पूरी कहानी तीन भागों में, यानी कि इन पांच भागों में तीन भाग में युद्ध का वर्णन है, वह भाग है द्वितीय, द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ भाग। चतुर्थ भाग में युद्ध के दृश्य। तो उत्तर में आपको इस प्रकार से लिखना है, उसने कहा था कहानी पांच भागों में विभक्त है। इस पूरी कहानी में तीन भागों में युद्ध का वर्णन है, द्वितीय, तृतीय तथा चतुर्थ भाग में युद्ध का दृश्य है, ठीक है। प्यारे बच्चों इसमें मैंने दो प्रश्न सेट या सेट मैंने कर दिया। एक प्रश्न आपका यह है लहना सिंह का परिचय दे, और दूसरा प्रश्न आपका यह, यानी कि बुक में आपको दो प्रश्न मिलेंगे, एक यह प्रश्न एक यह प्रश्न। मैंने दोनों को ज्वाइंट कर दिया क्योंकि दोनों का जो आंसर है वह कॉमन आंसर है, बस हल्का सा चेंज है, ठीक है। देखिए उत्तर क्या हो, तो प्रश्न है लहना सिंह का परिचय दे, फिर लहना सिंह का दायित्व बोध और उसकी बुद्धि दोनों ही स्मरणीय है, इस कथन की पुष्टि करें, ठीक है। तो उत्तर देंगे, लहना सिंह बचपन से ही साह-, साहसी था। जब सूबेदारनी बालिका थी, यानी जब छोटी थी, तब लहना सिंह उसे तेरी गुरमाई होकर चिढ़ाया करता था, कहकर चिढ़ाया करता था, ठीक है। और एक बार उसे दुर्घटना से बचाया था। मैंने आपको बताया था कौन सा दुर्घटना था, तो एक, एक टांगा वाला जा रहा था, तो टांगा वाला से ही क्या किया था, तो आपको वह लड़की जो है यानी सूबेदारनी टांगा वाले के बीच में ना आ न गई थी, तो लहना सिंह ने सूबेदारनी का रक्षा किया था, मैंने आपको बताया था, ठीक है। फिर लहना सिंह वीर के साथ साथ बुद्धिमान भी था। वह अपने प्राण को ना देखते हुए वह बोधा सिंह और हजारा सिंह की प्राण की रक्षा करता है, ठीक है प्यारे बच्चों। क्यों करता है आपको पता है, क्योंकि सूबेदारनी को लहना सिंह वचन दिया था कि मैं मरते दम तक जो हूँ आपके पति और बेटा का रक्षा करूंगा, इन प्राणों की रक्षा करूंगा, ठीक है। लहना सिंह निष्ठावान प्रेमी था, ये तो बिल्कुल ही सही बात है कि लहना सिंह निष्ठावान प्रेमी था, क्योंकि अपना प्राण दे करके प्राण दे करके सूबेदारनी का पत्नी का रक्षा की, सॉरी सूबेदारनी का पति का रक्षा किया और बेटा का रक्षा किया, ठीक है। तो जाहिर सी बात है निष्ठावान था, सत्यवादी था, जो बोल दिया वही करेंगे, भले मेरा प्राण ही क्यों ना चले जाए। तो प्यारे बच्चों, ठीक है, वह सूबेदारनी के लिए, वह वह सूबेदारनी को, यहाँ पर क्या हो जाएगा को, वह सूबेदारनी को दिए हुए वचनों को मरते दम तक पूरा करता है। अतः हम कह सकते हैं कि तीनों गुणों जैसे वचन, पात्रक, प्रेमी, वीरता, ठीक है, और बुद्धिमान के लिए वह हिंदी कहानी का एक वीर स्मरणीय प्रात है। अतः इस प्रकार हम कह सकते हैं, ठीक है, कि लहना सिंह का दायित्व बोध और उसकी बुद्धि दोनों ही स्मरणीय है। ठीक है प्यारे बच्चों, यह पहला प्रश्न आपका हो गया। दूसरा प्रश्न है, मैंने इसे बोर्ड पर भी आपको बहुत अच्छे से समझाया था लेक्चर की वीडियो में। कल देखते नहीं यह रेशम से कटा हुआ सालू, यह सुनते ही लहना सिंह की क्या प्रतिक्रिया हुई। प्यारे बच्चों, मैंने आपको समझाया था, यदि आप लेक्चर का वीडियो यानी उसने कहा था सारांश का वीडियो नहीं सुने हैं तो सबसे पहले वही सुनिए, सुन लीजिएगा, उत्तर मुजवानी दीजिएगा। ठीक है, जो जो प्यारे बच्चों उसने कहा था का सारांश सुने हैं, क्या उसका उत्तर मुजवानी आता है कि नहीं आता है, आप कमेंट करके बताइएगा हमको। ठीक है, नहीं बताइएगा तो प्यारे बच्चों दिक्कत हो जाएगा, मैं डेली वीडियो नहीं बनाऊंगा। ठीक है, कमेंट करके बताइएगा। उत्तर क्या है, जब लड़की कहती है कल देखते नहीं यार रेशम से कटा हुआ सालू, ठीक है, और कहकर भाग जाती है, तब लहना सिंह रास्ते में एक लड़के को नाली में धकेल देता है, मतलब मोड़ी में धकेल देता है, एक कुत्ते को पत्थर से मारता है, गोभी वाले के ठेले में दूध उरेड़ देता है, दूध को उरेड़ रहने देता और नहीं होगा, दूध को उरेड़ रहने देता है और ठेला को गिरा देता है, छावड़ी वाले की एक दिन भर की कमाई ले लेता है, मिट्टी में लिटने लगता है, सामने आती हुई किसी किसी वैष्णवी से टकराकर अंधा बनने का नाटक करता है। अतः इस प्रकार प्रतिक्रिया लहना सिंह में होती है। ठीक है प्यारे बच्चों, मैंने आपको बताया था। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, उसने कहा था कहानी का केंद्रीय भाव क्या है। देखिए, आपका केंद्रीय भाव कहिए या विशेषता कहिए, बात आपका क्या है बराबर, यानी उसने कहा था कहानी का केंद्रीय भाव क्या है या उसने कहा था कहानी का विशेषता क्या है। ठीक है, तो प्यारे बच्चों उत्तर आपको किस प्रकार से देना है। उसने कहा था कहानी एक प्रेम एवं दायित्व की कहानी है। <coughs> यूं तो यह कहानी प्रथम विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि पर लिखी गई है। इस कहानी में गुलेरी जी ने लहना सिंह और सूबेदारनी के माध्यम से मानवीय संबंधों का नया रूप प्रस्तुत किए हैं। लहना सिंह सूबेदारनी के विश्वास से विभूषित है, क्योंकि उसे विश्वास है कि सॉरी क्योंकि उसे विश्वास की नहीं बचपन का संबंध, यानी लहना सिंह और सूबेदारनी का। ठीक है, सूबेदारनी का विश्वास ही लहना सिंह को अनेक प्रेरणा देता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि उसने कहा था कहानी का केंद्रीय भाव विशुद्ध प्रेम की अभिव्यक्ति, त्याग और बलिदान का आदर्श कहानी है। ठीक है, नेक्स्ट प्यारे बच्चों प्रश्न है, जाड़ा क्या है? मौत है और निमोनिया से मरने वाले को मुरब्बे नहीं मिला करते। वजीरा के इस कथन का क्या आशय? प्यारे बच्चों मैंने आपको समझाया था, यह बोर्ड पर भी लाइन आपको लिखा था, तोड़ तोड़ करके बताया था, है कि नहीं? कमेंट करके बताइएगा कि बताए थे कि हम नहीं बताए थे। ठीक है, उत्तर देखिए तो <coughs> प्यारे बच्चों, जाड़ा क्या है? जाड़ा मौत है। यह कथन वजीरा सिंह के द्वारा कहा गया है, क्योंकि वजीरा सिंह, बौधा सिंह और लहना सिंह तीनों लाम पर जाते हैं, ठीक है। ये तीनों कहाँ? तीनों लाम पर है ना जाते हैं और फ्रांस की ज़मीन पर युद्ध चल रहा था, ठीक है। कड़ाके की ठंड ठंड, कड़ाके की ठंड भी पड़ रही थी और ठंड का मुकाबला करने में बोधा सिंह पीछे हट गया और उसे ठंड लग जाती है। अतः वजीरा सिंह ने जाड़ा को मौत कहा और वजीरा सिंह लहना सिंह से कहता है, बोधा बौधा सिंह कैसा है? यह कथन बोधा सिंह के प्रति लहना सिंह के व्यवहार प्रकट करता है। इसी प्रेमपूर्ण पर वजीरा सिंह लहना सिंह के प्रति एक अच्छा व्यक्तित्व का निर्माण करता है, ठीक है। बोधा सिंह के बदले लहना सिंह रात भर पहरा देता है, मैंने आपको बताया था। वह सुखड़ी, वह सूखी लकड़ी लाकर अलाव है न जलाता, यानी आग जलाता है, मैंने बताया था। और कहता भी है, जाड़ा क्या है, जाड़ा क्या है, मौत है, और जाड़ा क्या है, मौत है, और निमोनिया से मरने वाले को मुरब्बे नहीं मिला करते। यहाँ क्या, यहाँ मौत होगा, छूट गया लाइन। प्यारे बच्चों, जो जो पेड कोर्स के हैं वे लोग देखिएगा कि कहाँ मिस टाइप है नहीं, क्योंकि मैं प्यारे मैं टाइप कभी कभी नहीं करता हूँ, मैं दूसरे को टाइप करने के लिए देता हूँ, इसलिए दूसरे को उतना आता नहीं है, तो हल्का फुल्का कभी कभी मिस टाइप भी वो नहीं करते था, ठीक है प्यारे बच्चों, इसलिए वीडियो आप अवश्य से देखिएगा। तो जाड़ा क्या है? जाड़ा मौत है और निमोनिया से मरने वाले को मुरब्बे नहीं मिला करते। अर्थात कहने का तात्पर्य है कि जब तबीयत खराब हो जाएगी तो क्या तुम उसकी रक्षा कर पाओगे? तुम्हें मरने के लिए अपने ज़मीन पर, तुम्हें मरने के लिए अपनी ज़मीन भी नसीब नहीं होगी। यह मुरब्बा अरबी शब्द है जिसका अर्थ है स्वर्गवास जमीन, स्व, स्वर्ग, इसका जिसका अर्थ है, जिसका अर्थ है मतलब एक ऐसा ज़मीन जो मरने के बाद जहाँ उसका पूर्वज जो दफना देते थे वो आपका ज़मीन है, स्वर्गाकर ज़मीन है। या निमोनिया जिस व्यक्ति को हो जाता है उसे कड़वे औषधि दी जाती है, मुरब्बे नहीं, ठीक है। नेक्स्ट प्यारे बच्चों आपका प्रश्न है, आ, कहानी के पात्रों की एक सूची तैयार करें। मैंने आपको देखिए शुरू में ही कहानी का सूची मैंने आपको बताया था। तो कहानी का मुख्य पात्र लहना सिंह है, जिसके इर्द गिर्द कहानी, कहानी के घटनाक्रम घूमते हैं। इसके अतिरिक्त सूबेदारनी यानी सूबेदारनी, इसके अतिरिक्त शान, उसके अतिरिक्त सूबेदारनी यानी सालू, यानी सालू नहीं प्यारे बच्चों ये गलत है, इसको काट दीजिएगा, ठीक है, यानी सालू नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद लहना सिंह, ठीक है, जो कि एक जमादार है ना रहता है। लहना सिंह क्या रहता है? जमादार, लिख बैक ब्रैकेट में लिख दीजिएगा जमादार, ठीक है। हजारा सिंह क्या रहता है? सूबेदार। बोधा सिंह सैनिक, वजीरा सिंह सैनिक, सैनिक लेफ्टिनेंट साहब उच्च अधिकारी, नहीं लिखे हैं तो लिख आप लोग दीजिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट आपका प्रश्न है, लहना के गांव में आया तुर्की मौलवी क्या कहता है? तो उत्तर क्या हो जाएगा? लहना के गांव में एक तुर्की मौलवी पहुंचकर वहां के लोगों को प्रलोभित करता है, यानी कि लोभ इन्हें देता है। वह उन लोगों को मीठी मीठी बातें से लुभाने लुभाने में डालने का प्रयास करता है। वह वह गांव वालों से कहता है कि जब जर्मन शासन आएगा तो तुम लोगों को सारी कष्ट दूर हो जाएंगे, तुम लोग सुख चैन की बंसी बजाओगे, तुम्हारी सारी आवश्यकताएं पूरी हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट प्यारे बच्चों प्रश्न है, कहती है तुम राजा हो, मेरे मुल्क को बचाने आई हो। वजीरा के इस कथन में किसकी ओर संकेत होता है? प्यारे बच्चों ये भी हम आपको बहुत अच्छे से समझाए थे। तो यह कथन किसका था? तो यह कथन, ठीक है, देखिए यह कथन फ्रांस की एक महिला का है। मैंने बताया था कि फ्रांस की महिला ही ये ना बोलती है, ठीक है। उसके उस क्योंकि देखिए जो फ्रांस की महिला होती है उसका जो बंगला होता है, घर होता है, उस बंगले का उसके पास उस बंगले में एक बगीचा भी होता है, ठीक है। तो उसके बंगले के बगीचे में जब वजीरा सिंह अथवा उनके अन्य साथी जाते हैं तो वहाँ की मालकिन यानी कि वही महिला, फ्रांसीसी महिला, उक्त महिला जो थी, ठीक है, इन लोगों को फल देती है, यानी बहुत सारा फल देती है, फ्री देती है तथा अन्य भोज पदार्थ देती है, ठीक है। और जब इन फलों का जो पैसा है वो वजीरा सिंह देता है तो मेम साहब नहीं लेती है, बल्कि क्या कहती है, बल्कि कहती है कहती है तुम राजा हो, मेरे मुल्क को बचाने आए हो, मैं भला तुमसे पैसा कैसे ले सकती हूँ, ठीक है। तो उत्तर किस प्रकार से लिखना है? तो उत्तर लिखना है, दूध तथा अन्य भोज पदार्थ बहुत प्रसन्न होकर देती है तथा उसके लिए उनसे पैसे नहीं लेती है, ठीक है। उसे इस बात की प्रशंसा है कि उक्त सैनिक यानी वजीरा सिंह, ठीक है, उक्त सैनिक उसके देश को जर्मन हमलावरों से रक्षा करने के लिए आए हुए हैं, अतः वह उन सैनिकों को अपना रक्षक मानकर उसका स्वागत सत्कार करने को तत्पर रहती है, ठीक है, और पैसा नहीं लेती है। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, पाठ से लहना और सूबेदारनी सूबेदारनी के संवादों को एकत्र करें। यहाँ पर नहीं नहीं होगा, ठीक है। पाठ से लहना और सूबेदारनी के संवादों को एकत्र एकत्र करें, ठीक है। तो उत्तर रहना हो जाएगा, लहना सिंह जब लहना सिंह जब सूबेदार के घर जाता है तो सूबेदार की पत्नी से लहना सिंह जब सूबेदार के घर जाता है तो सूबेदार की पत्नी लहना सिंह को पहचान न लेती है, ठीक है। उसी समय सूबेदार की पत्नी कहती है, मैंने तेरे को पहचान लिया। सूबेदारनी लहना सिंह से कहती है, मेरे तो भाग फूट गए, मेरे तो भाग फूट गए, ठीक है। एक बेटा है, फौज में भर्ती हुए उसे एक ही वर्ष हुआ है। मेरे पति और मेरा बेटा बोधा सिंह दोनों लाम पर जा रहे हैं, यानी युद्ध युद्ध पे जा रहे हैं। मेरा भाग यानी कि हाय रे मेरा भाग, ठीक है।
तुम्हें याद है एक दिन टांगे वाले का घोड़ा दही वाले की दुकान के पास बिगड़ गया था और तुमने उस दिन मेरे प्राणों की मेरे प्राण बचाए थे। ऐसे ही इन, ऐसे ही इन दोनों को बचाना, यानी जो सूबेदारनी है वो कहती है कि जिस प्रकार बचपन में तुमने मेरे प्राणों की रक्षा किया था, जो जो घोड़ा था, जो टांगा वाला था, उसका टांगा बिगड़ गया था, ठीक है, तो तुम मेरे प्राणों की रक्षा किए थे, उसी प्रकार तुम जो है क्या करना, मेरे पति और मेरे पुत्र के प्राणों की रक्षा युद्ध में करना, ठीक है। उसके लिए वो भिक्षा भी, वो भिक्षा है ना मांगती है, कहती है यह मेरी भिक्षा है, तुम्हारे आगे मैं आंचल पसारती हूँ। सूबेदारनी तथा लहना सिंह दोनों की आंखों में आंसू आ गए। लहना सिंह ने उसकी मौन स्वीकृति आंसुओं में ही दे दी, ठीक है, तथा अपने प्राणों की बलि देकर अपने प्रण का पालन किया, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, यह तो प्रश्न उत्तर है ना हो गया। थोड़ा बहुत इसमें देखिए अशुद्धि कुछ ज़्यादा मिल रहा है, इसलिए जो पेड कोर्स के बच्चे हैं मैं सुधार करके एक बार फिर से मैं आपको इसको रिसेंड करूंगा, ठीक है, जहाँ जहाँ हल्का सा गड़बड़ है। तो पे, तो पेड वाले बच्चे घर घबराने की कोई जरूरत नहीं है, मैं आपको फिर से इसको सेंड कर दूंगा, हल्का फुल्का जो आपको दिक्कत है। तो प्यारे बच्चों, मैंने क्या नहीं समझाया था, मैंने पाठ का सारांश नहीं है ना समझाया था। तो देखिए सारांश बस हम रीडिंग मारकर छोड़ देंगे क्योंकि हम इसको समझाए तो ये यह वो यह बहुत बड़ा आता है, ठीक है। देखिए उसने कहा था एक दिव्य प्रेम और युद्ध की कहानी भी है, ठीक है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने हमारे समक्ष एक दिव्य प्रेम को उजागर किए हैं। अमृतसर की ये, अब देखिए, अब यह जो कहानी है, यह कहानी कहाँ से शुरू होता है, यह कहानी शुरू होता है अमृतसर से। अमृतसर की भीड़ भरी सड़कों पर एक लड़का जो कि लगभग बारह वर्ष का होता है, एक लड़की जो कि आठ वर्ष की होती है, एक दुकान पर मिलती है। वह दुकान होता है दही का, ठीक है। लड़के ने मुस्कुराकर पूछा, ल, किससे? तो लड़की से, तेरी कुरमाई हो गई? इस पर लड़की ने कुछ आंख चढ़ाकर धत कह के दौड़ करके भाग भाग गई। लड़का मुंह देखते है ना रह जाता है। अब यहीं से प्रेम का बीज अंकुरण होता है, यानी जो प्रेम है, जो प्यार है, वो यहीं से पनपता है, ठीक है। फिर क्या हुआ, फिर दूसरे तीसरे दिन दोनों फिर मिले अचानक से। जो यह हाल है, जो मिलने का अचानक से, वो महीना भर चलता है, महीना भर यही हाल रहा। तेरी कुरमाई के बारे में पूछने पर लड़की ने कहा, एक दिन एक दिन तेरी कुरमाई हो गई पूछने पर लड़की कहती है, कल देखते नहीं यह रेशम से कटा हुआ सालू, और ये कह के लड़की भाग गई। लड़का आते आते अनेक प्रकार के कार रास्ते में करता है। वह सब्जी वाले को सब्जी वाले के ठेले गुस्से से गिरा देता है और दूसरे पर चीखने और चिल्लाने लगता है, मिट्टी में लेटने लगता है और एक व्यक्ति को नाले में धकेल देता है और वह घर पहुंचता है, यानी कि जैसे तैसे घर पहुंचता है, ठीक है। फिर समय का चक्र घूमता है, समय डायरेक्टली पच्चीस वर्ष बाद हम लोग चलते हैं, यानी कि समय बीतता जाता है। पच्चीस वर्ष बाद वह लड़का जिसका नाम लहना सिंह था, वह भारतीय सैनिक अंग्रेजों के साथ जर्मनी में लड़ रहा था। वहाँ युद्ध चल रहा था, साथ ही वहाँ ठंड भी ज़्यादा थी।
लहना सिंह को 25 वर्ष बाद बचपन की याद आती है। कुरमाई हो गई कहने वाली लड़की को आज वह सूबेदारनी है। वह कहती है, मेरा मेरा एक बेटा है बोधा सिंह और मेरे पति हजारा सिंह दोनों लाम पर जा रहे हैं। ठीक है, सूबेदारनी लहना सिंह के पास जाती है और कहती है, बचपन में तुमने मुझे एक दुर्घटना से मरने से बचाया था, ठीक है, इसी तरह तुम मेरे पति और बेटे की रक्षा करना। सूबेदारनी आंचल पसार कर लहना सिंह से भिक्षा मांगती है। ठीक है, कुछ देर बाद तीनों युद्ध के लिए चले गए। वहाँ भीषण वहाँ भीषण ठंड पर वर्षा भी हो रही थी। बोधा सिंह को ठंड लग रहा था। लहना सिंह बुखारग्रस्त बोधा सिंह को अपनी जर्सी, ठीक है, यानी कंबल, यह कंबल यह कंबल है ना, उड़ाता है, ठीक है। कुछ देर बाद लहना सिंह देखता है कि जर्मन सिपाहियों ने धावा बोल दिया। दोनों तरफ गोली चलती है। एक गोली बोधा सिंह को लगने वाली थी, लेकिन लहना सिंह को लग गया। अगर लहना सिंह नहीं होता तो आज बोधा सिंह और हजारा सिंह मारे गए होते। घायलों को लेने के लिए गाड़ियां आती है। लहना सिंह पिता और पुत्र दोनों को गाड़ी पर चढ़ा देता है और खुद नहीं जाता है। वह कहता है, अगर तुम सूबेदारनी को चिट्ठी लिखोगे तो यह कह देना, उसने कहा था वह मैंने किया। ठीक है, गाड़ी चली जाती है। लहना सिंह खून से लथपथ हुआ रहता है। वह वजीरा से कहता है, वजीरा पानी पिला दे। बचपन की सारी स्मृति साफ होकर दिखाई पड़ती है। लहना सिंह के घाव से लगातार खून बह रहा था और कह भी रहा था, वजीरा पानी पिला दे। उसने कहा था वह इस प्रकार कुछ देर बाद लहना सिंह की मृत्यु हो जाती है। अतः इस प्रकार हम देखते हैं, अतः इस प्रकार हम देखते हैं उसने कहा था कहानी में वीरता, त्याग और प्रेम नजर आता है। ठीक है, तो प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप लोगों बहुत आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी होगी। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में मैं इस पाठ का व्याख्या कराऊंगा और वस्तुनिष्ठ प्रश्न करा करके इस पाठ को समाप्त कर दूंगा, यानी कल के वीडियो में। तो मिलते हैं कल के वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय।